नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel DigiTech Mining में। मेरा नाम है गोविंद शर्मा और आप देख रहे हैं कंप्यूटर बेसिक की क्लासेस, वो भी बिल्कुल ज़ीरो लेवल से। दोस्तों आज ये हमारी कंप्यूटर बेसिक की सेवनटीन क्लास है। इसमें हम बात कर रहे हैं MS Office के बारे में। क्या है MS Office? ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए जानते हैं। MS Office का पूरा नाम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है। यह माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन के द्वारा बनाए गए एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एक कंप्लीट पैकेज है, जिसमें बहुत सारे उपयोगी जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है वो आते हैं। ठीक है, MS Office general purpose software है जो ऑफिस, होम, स्टूडेंट या फिर जनरल प्रोफेशन के कंप्यूटर यूजर्स से लेकर एडवांस यूजर तक की सारी बेसिक ज़रूरतों को पूरा करता है। MS Office का उपयोग डॉक्यूमेंट बनाने, स्प्रेडशीट बनाने, प्रेजेंटेशन बनाने तथा डेटाबेस मैनेजमेंट इत्यादि के लिए किया जाता है। इससे पहले जब MS Office का सॉफ्टवेयर नहीं बनाया गया था तब लोग टाइपराइटर का यूज़ करते थे कोई लेटर टाइप करने के लिए, लेकिन उसमें कोई भी फाइल सेव करने का ऑप्शन नहीं होता था, यानी कोई भी गलती हो जाने पे वो पूरा का पूरा जो मैटर है वो हमें दोबारा से टाइप करना होता था। लेकिन कंप्यूटर प्रोग्राम में जब MS Office जब इम्प्लीमेंट हुआ तो बहुत ही आसान हो गया काम करना, क्योंकि उसने हमें दोबारा से उस फाइल को सेव करने की और करेक्ट करने की जो फैसिलिटी है वो प्रोवाइड करी, ताकि हम कभी भी उसको एडिट कर सकें और जब चाहें तब प्रिंट निकाल सकें। ठीक है फ्रेंड्स, इन सभी कार्यों को पूरा करने के लिए MS Office के अंदर अलग अलग एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स आते हैं। जैसे कि आप फॉर एग्जांपल पांच सॉफ्टवेयर्स यहाँ देख पा रहे हैं जो नीचे लिखे हुए हैं, जैसे word, तो इसको हम MS word बोलेंगे क्योंकि ये सारे माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन के हैं, MS Office के ही पार्ट हैं। जैसे MS word हो गया, MS Excel हो गया, MS PowerPoint हो गया, एम एस वन नोट हो गया और ms outlook हो गया। ये जो सॉफ्टवेयर हैं इनके डिफरेंट डिफरेंट वर्क हैं। जैसे कि अगर हमें कोई लेटर टाइप करना है, कोई हमें डॉक्यूमेंट बनाना है, या हमें कोई मैगजीन का कवर बनाना है, कोई पेज डिज़ाइन करना है, तो हम MS word के अंदर उसको डिज़ाइन करेंगे। अगर आप अकाउंटिंग का या कैलकुलेशन का कुछ काम करना चाहते हैं तो आप एक्सेल के अंदर काम कर सकते हैं। अगर आप कुछ प्रेजेंटेशन रेडी करना चाहते हैं कहीं पे दिखाने के लिए तो आप पावर पॉइंट का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि ये प्रेजेंटेशन भी मैंने पावर पॉइंट के अंदर बनाई हुई है। इसके अलावा वन नोट है जिसके अंदर हम नोट बना सकते हैं, उसको क्लाउड पे स्टोर कर सकते हैं। अब ये क्लाउड क्या है, इन सब चीज़ों के बारे में आप आगे जानेंगे, तो बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि मैं आपको ज़ीरो लेवल से लेके सारी एडवांस चीज़ों तक सब बताने वाला हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे ही ms outlook हो गया जो ईमेल के लिए हम यूज़ करते हैं। ये नॉर्मली ऑफिसेज में यूज़ किया जाता है फ्रेंड्स। MS Office के जो है मल्टीपल वर्जन्स आते हैं, जैसे कि सबसे पहले 2002 या 2004 आया था, उसके बाद 2007 वर्जन हो गया, फिर हर थ्री इयर्स के अंदर वो डिफरेंट वर्जन्स आते रहते हैं। 2007 के बाद 2010, 2013, 2016, 2019 और लेटेस्ट में 2021 वर्जन आया है। लेकिन नॉर्मली जो अभी लोग यूज़ कर रहे हैं वो 2007 या 2010 वर्जन ही यूज़ कर रहे हैं। अगर आप लोग भी MS Office पे काम करते हैं, आपने कहीं पे कुछ देखा है या आपके सिस्टम में अगर वो अवेलेबल है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आप कौन सा वर्जन यूज़ करते हैं या आपने कौन सा वर्जन देखा है। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम आगे आने वाली वीडियो में बात करेंगे MS word के बारे में। इसके अंदर MS word में हम कैसे काम करते हैं हम बिल्कुल स्टार्टिंग लेवल से आपको बताएंगे, तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। अगर आपको कंप्यूटर के बारे में कुछ भी नहीं पता तो भी आप MS word सीख पाएंगे।
और आप चाहते हैं कि कंप्यूटर को बिल्कुल ही बेसिक यानी कि बिल्कुल ज़ीरो लेवल से सीखना, तो आप हमारी ये फर्स्ट वीडियो देख सकते हैं। इसके अंदर हमने बताया कि कंप्यूटर क्या है, वो कैसे काम करता है, उसके बारे में कंप्लीट डिटेल मैंने बताई है फ्रेंड्स। तो बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, हमारे चैनल से जुड़िए और इस तरह की सारी इन्फॉर्मेशन आप प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको वीडियो पसंद आई है फ्रेंड्स तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी ये इन्फॉर्मेटिव जो वीडियो है, जो इन्फॉर्मेशन है, उनको भी मिल पाए और वो भी सीख पाएँ, जैसे आप भी सीखना चाहते हैं, आप भी सीख रहे हैं इसी तरीके से। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे एम एस word के बारे में।